हर्याना में 25 मई को वोटिंग होनी है शाम 6 बज़े से ही प्रचार थम गया है लोग सबस चुनाव को निश्पक्ष और शानति पून डंग से करवाने को लेकर यम्नानगर प्रशासन के तरफ से तैयार यहां पूरी कर ले गई है यम्नानगर के S.P. गंगराम पूनिया ने बताया कि वोटिंग के दिन 2700 पूलिस कर्मियों को अलग अलग जूटिया लगाई गई है केरला से भी पूलिस के जवान यम्नानगर पहुच गई है S.P. ने बताया कि अब तक जिले में पूलिस ने डेड़ करोड रुपे की अलग-अलग सामगरी बरामत की है हर्याना में वोटिंग का दिन अब नजदीक आ गया है राजनितिक गलों के लावा प्रशासन ने भी चुनाफ को लेकर कमर कसली है जैसे ही हर्याना में वोटिंग की तारीक तैह हुई यमनानगर में पूलिस पहले से ज़्यादा एक्टिम नज़र आई यमनानगर जिले के S.P. गंगराम पुन्या ने बताया कि आदर्श आचार सहीता लागू होने से अब तक करीम एक करोड पचास लाग रूपे की अलग-अलग सामा करीब पकड़ी गई है जिसमें साट लाग रूपे कैश, सतावन लाग के ड्रग्स और दस हजार लीटर से ज़्यादा शराब भी पकड़ी गई है इसके लावा तीस से ज़ादा अवैध हत्यार भी बरामत किये गए हैं गंगराम पुन्दे ने बताया कि 375 ऐसे लोगों को हमने चीनित किया है जो लोगसवा चुनावों में बादा डाल सकते हैं उन्होंने ये भी बताया कि हमने 200 से ऐसे ज़ादा लोगों को गिरफतार किया है जिनके खिलाफ अदालत से गिरफतारी वरंट जारी किया गए थे पुलिस ने 100 भगोडों को भी गिरफतार किया है यमनानगर में वोटिंग के दिन 40 पेट्रोली पार्टियां बनाई गई है इसके लावा 72 बूद सवेधन शील गोशित के गई है आपको बता दे कि वोटिंग के दिन 2700 पुलिस करमचारी की डूटी लगाई गई है जो पुलिस करमचारी को दूसरे राजों से यमनानगर में तनात किया गया है इससे पहले पुलिस ने पूरे जिले में फ्लैग मार्च भी निकाला और ऐसे में लोगों को निश्पक्ष और बहभुक्त चुनाव करवाने को लेकर भी एक संदेश जारी किया कि पुलिस मुस्तैद है और लोगों की सुरक्षा के लिए हमेशा तत पर खड़ी रहेगी 25 मई यानि की वोटिंग के दिन शांतिपून तरीके से वोटिंग हो ये पुलिस के लिए पहली प्रात निकता है अब देखना होगा पुलिस की तरफ से जो इंतर्जाम किये गए हैं वो धरातल पर कितने सर्थ साबित होते हैं लेकिन इससे पहले सुनिए गंगारांपुनिया का क्या कुछ कहना है देखिए जैसा कि आपको विधित है जो मद्दान शमाप्त होने की 48 गंटे पहले मत तो ये तो परचार परचार बंद हो जाना चाहिए तो आज सामसे जैसा कि परचार परचार बंद हो गया है और आगामी जो कल और परसुंग खास तोर पर जलजिस्तिन चुनाव होने हैं उस दुन पुरा चुनाव शान्ति पूर्ण निस्वक जंग से संपन हो इसके लिए जीला पुलिस के दवारा परभावी योजना तियार की गई है पूर्टल 27 होगा आसपास पुलिस क्रमचारी मदान के अंदर उपर प्रेट्रोनिंग पार्टी के तोर पे यह कानूनी ओस्ता बनाये हैं रखने हैं तो तेनाथ रहेंगे कुल मिला कि हमने जीले में 72 एसे मदान के अंदर आइडेंटिफाई किये हैं जो कानूनी ओस्ता की दरिश्टिशी थोड़े से सवेधन चेल है तो उस पे हमने जो हमारे पास में बाहर से जो सीए सेफ और केरला पूली से भी आये हैं यहां पर उनको तेनाथ किया गया है ताकि उन मदान के अंदर उपर जो मदार है बिल्कुल निस्पक्ष्टंग से संपन कराये जा सके साथ ही पूरे जिले में हमने 40 पेट्रोलिंग पार्टी बनाई गई है वो मदान के अंदर में जो डूटीज लगाई गई है उसके अलावा है ताकि यदि कहीं से भी कुछ इस प्रकार की आसन का हो तो पेट्र होने क्या संका हो तो प्लाटून भी मोगें पहुंच के कारवाई करेगी देखिए खास तोर पर निस्पक्ष्ट चुनाव कराना ने तो संपन है कि जो मजएक तत्व हैं या जो गैर कानुन में संभलिप्त रहते हैं उनके खिलाप कड़ी कारवाई की जाई इस तोटल पास-पास की ड्रग्स पकड़ी गई है और 10,000 लिटर से उपर की सराब जब की गई है साथ ही तीज से ज्यादा हत्यार भी जिला पुलिस के दवारा पकड़े गए हैं हमने कुल 375 ऐसे व्यक्ति चिनित किये थे जो चुनाओं के दोरान किसी भी परकार से बादा उत्मन कर शकते हैं या विरन डाल शकते हैं उनके खिलाब हमने CRPC के जो प्रिवेंटिव सेक्शन से उनके तहत कारवाई करी है और उनको पाबंद करवाया गया है दो से अधिक एसे व्यक्ति जिनके खिलाब मानी अदालतों दवारा गरपतारी वारंट चारी किया गये थे उनको गर पूरिस लगातार अपनी तरब से पूरी नजर इस पर बनाई रखे हैं साथ ही मेरी सभी मदाताओं से अपील है कि 25 माई को अपने घर्षे जरूर बाहर निकले अपना जो भी आपका पॉलिंग बूत है वहां जाएं और अपना जो अमुल्य मत है उसका परियोग जरूर कर रहा है किसी प्रकार का परसलोबन दे रहा है या भी को बन नए उस प्रदाब करना या कोई इन के तो हमें जरूर सुचीत करें आम सुनिश्च करेंगा कि उस सूचनाओर परभावी कारवाई की जाए और इस दो बोब्रिम सूचनाओर कर रहा है उसका नाम वह पनी कि अपता है